हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल पर हार्दिक स्वागत है। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं inspire Scholarship के बारे में। तो फ्रेंड्स, वीडियो को एंड तक देखते रहें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और अभी तक चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किए हैं या चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो तुरंत चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन के साथ साथ ऑल के बटन पर क्लिक कर लें, जिससे कि सारी इन्फॉर्मेशन आपके पास सबसे पहले और फ्री में पहुंचती रहे। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट करते हैं और सीधा आपको ले चलते हैं inspire Scholarship की वेबसाइट पर। तो फ्रेंड्स, फाइनली हम लोग आ चुके हैं inspire Scholarship की वेबसाइट पर। स्टूडेंट के लगातार कमेंट आ रहे हैं कि सर पहले हमने प्रमोशन लेटर अपलोड कर दिया था, एक लेटर जो हमारे इंस्टीट्यूट या यूनिवर्सिटी से मिला है कि आप प्रमोट हो गए हैं, उसका वो प्रमोशन लेटर हमने पहले अपने लॉगिन आईडी एंड पासवर्ड के माध्यम से हमने अपलोड कर दिया था अपने खाते में। लेकिन अब फाइनली हमारी यूनिवर्सिटी ने रिजल्ट अपलोड कर दिया है, जिसमें कि दो तीन जो पेपर हम लोग स्टूडेंट के हो चुके हैं उनके नंबर आए हैं और शेष में डॉट डॉट आ रहा है और रिजल्ट में लिख के आ रहा है कि promoted as per promotion guidance. तो क्या किया जाए, Scholarship आएगी या नहीं आएगी? तो स्टूडेंट में बहुत सारे डाउट बने हुए हैं, क्योंकि जब आपका ऑफ़र लेटर आता है तो ऑफ़र लेटर में साफ-साफ लिखा होता है कि आपको अपना मार्कशीट अपलोड करना है एंड परफॉर्मेंस रिपोर्ट अपलोड करना है। लेकिन इस बार कोविड नाइन्टीन के कारण बहुत सारे यूनिवर्सिटी, बहुत सारे कॉलेजों की परीक्षाएँ नहीं हुई थी, बहुत सारी क्लासेस में परीक्षाएँ ही नहीं हुई थी, स्टूडेंट को प्रमोट कर दिया गया था। लेकिन बाद में यूनिवर्सिटी द्वारा जितने भी पेपर हो चुके थे उनके आधार पर उनका रिजल्ट अब घोषित किया जा चुका है। तो स्टूडेंट में डाउट बना हुआ है कि जो हमने पहले प्रमोशन लेटर अपलोड कर दिया था, क्या उसके आधार पर हम लोगों का Scholarship का अमाउंट हमारे खाते में आ जाएगा या नहीं आएगा? क्या हमें अपना यह जो अभी रिजल्ट डिक्लेयर हुआ है यूनिवर्सिटी द्वारा वो रिजल्ट भी अपलोड करना पड़ेगा? तो ये डाउट बहुत सारे स्टूडेंट में बना हुआ है और स्टूडेंट इसी टॉपिक पर लगातार कमेंट भी कर रहे हैं। तो फ्रेंड्स, आप बिल्कुल कंफर्म है कि इससे पहले इंस्पायर वेब इंस्पायर डिपार्टमेंट की ओर से एक लेटर जारी किया गया था कि आप अपना प्रमोशन लेटर अपलोड कर सकते हैं। बहुत सारे जितने स्टूडेंट हैं उनकी ईमेल पर भी आया था कि आप अपना प्रमोशन लेटर अपलोड कर सकते हैं। लेकिन प्रमोशन लेटर अपलोड करते समय बहुत सारे स्टूडेंट ने गलतियां कर दी थी, क्योंकि अपलोड प्रमोशन लेटर अपलोड करते समय आपको फीस रसीद भी लगानी थी। बहुत सारे स्टूडेंट ने फीस रसीद नहीं लगाई है। तो फ्रेंड्स, अगर आपने फ़ीस रसीद लगाई थी तो आपको कोई भी प्रॉब्लम का सामना नहीं करना पड़ेगा, आसानी से आपका अमाउंट आपके बैंक अकाउंट में देखने को मिल जाएगा। और अभी तक अगर जिन्होंने अपना बैंक अकाउंट नंबर अपलोड नहीं किया है, जो भी नए स्टूडेंट हैं वो तुरंत अपलोड कर सकते हैं, जिसके ऊपर एक वीडियो आ चुका है, इसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा।
और जिन स्टूडेंट ने अभी तक अपना परफॉर्मेंस रिपोर्ट और मार्कशीट अपलोड नहीं किया है, ना ही प्रमोशन लेटर अपलोड किया है, तो उनमें कोई भी असुविधा का सामना उन स्टूडेंट को नहीं करना पड़ेगा। जो भी आपकी यूनिवर्सिटी ने रिजल्ट जारी किया गया है, जारी किया है आपकी यूनिवर्सिटी ने, उनको आप वेरीफाई करके आसानी से अपना लगा सकते हैं वेब पोर्टल पर। तो आपका वेरिफिकेशन के पश्चात आपका अमाउंट आपके खाते में आसानी से मिल जाएगा, आपको कोई प्रॉब्लम का सामना नहीं करना पड़ेगा। लेकिन वो स्टूडेंट ध्यान दें जिनने, जिन लोगों ने प्रमोशन लेटर के साथ साथ अपनी फ़ीस नहीं लगाई, ऐसे कितने स्टूडेंट हैं कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो फ्रेंड्स फाइनली ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और जिन लोगों ने अभी तक अपना performance report and marksheet upload नहीं की है वो तुरंत जल्द से जल्द कर लें, जिससे कि आपको टाइमली पेमेंट मिल सके। Inspire Scholarship से रिलेटेड अगर आपको कोई भी असुविधा का सामना करना पड़ रहा है, अगर आप में कोई डाउट बना हुआ है, तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए ईमेल पर आप ईमेल कर सकते हैं, अन्यथा वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके आप पूछ सकते हैं। Thanks for watching and subscribe my channel.